सो ही गाईज अगर आप भी इस्टाघरम पर एगुल रफोटो आ वीडियो का अप लौडड करते हैं और आपने हमेशा नोटिस किया होगा जब हम अपनी रिल्स विडियो या फोटो को हाई क्वालूट कրते हैं और Instagram पो upload होने के बाद जो हमारी वीडियो या फोटो के quality है low हो जाती है और ओ थोड़ा सा blurry type के दिखने लगता है तो guys आज की वीडियो में यही बताने वाले किस तरीके से आप अपने Instagram के रिल्स वीडियो या फोटो को high quality में upload कर सकते हैं तो वीडियो complete देखेगा और आपको वीडियो पॉसंद देता अपना एक लाइक जरूर कीजिएगा और वीडियो का लाइक करने के साथ चैनल को भी जरू सब्सक्राइब कीजिएगा तो guys चलिए भी नदरी के वीडियो को start करते हैं तो guys सबसे पहले आपको अपना इस्टाग्राम open करना है और इस्टाग्राम open करने के बाद रैट साड में नीचे देखेंगे आपका डिपी देख जाएगा इस पर आपको कर देना है क्लिक और उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं थी लाइन है इस पर आपको कर देना है क्लिक और यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है सेटिंग इस पर आपको कर देना है क्लिक और setting पर click करने के बाद देख सकते हैं आप लिखा हुआ account इस पर आपको कर देना है click और account पर click करने के बाद यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है mobile data use इस पर आपको कर देना है click और उस पर आप जैसे ही click करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह की interface आ जाएगा और यहां देख सकते हैं लिखा हुआ अभी वाइफाी तो आपको करना है क्लिक तो नीचे देख सकते हैं आप लिखा हुआ है मॉबाइलbruike में सेलेक्ट होगा। अगर हम अपने मोबाइल से इस्टागराम का फोटो ए वीडियो अपलोड करते हैं तो हाई क्वाल्टी में अपलोड होगा अगर हम अपने वाइफाई से भी करते हैं तो हाई क्वाल्टी में अपलोड होगा तो गाइच इस तरीके से आप अपने इस्टागराम एस सेटिंग आप अपने इस्टाग्रम को फोटो वीडियो और रिल्स को हाई क्वालिटी में अपलोड कर सकते हैं अभी तका वीडियो का लाइक नहीं किये ता अपना एक लाइक जरूर करते हैं और वीडियो का लाइक करने के साथ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आपको ऐसे इस्टाग्राम को फोल वीडियो मिलता रहा है तो आज के लिए बस इतना ही हमिलते आप से नेक्स्ट वीडियो में एक आइसे इस फूल वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइब फ्रेंट्स जाय हिंद